ज्योतिष मैं कहूँगा कि 101 प्रतिशत सही हो सकती है गणना करने वाला, यानी Jyotishi जो है वो अगर एक्यूरेट है, सही आदमी है, तो जो कह देगा वही होगा। ज्योतिष इतना बड़ा सच।
तो यानी कि अगर प्रिडिक्शन गलत जाती है तो एरर Jyotishi का कुछ एरर है जो जिसकी वजह से उसने इनएक्यूरेट
मेरी कैलकुलेशन है, मैं नहीं कैलकुलेशन कर पाया आपके बारे में, तो इसलिए मैं गलत हो गया। लेकिन ज्योतिष एज ए सिद्धांत, ज्योतिष एज ए सब्जेक्ट, वो कभी भी गलत नहीं है। देखिए, डॉक्टर अगर कोई ऑपरेशन कर रहा है तो डॉक्टर गलत हो गया ना, ना कि जो मेडिकल साइंस है वो गलत हो गई।
राइट। हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। आज हमारे बीच बेहद इंस्पिरेशनल पर्सनालिटी मौजूद हैं, PhD in astrology and entrepreneur and founder of Vama app. Please welcome Acharya Dev ji.
Thank you so much sir, बहुत बहुत धन्यवाद आपने समय दिया।
सो Acharya ji, आपकी जर्नी एस्ट्रोलॉजी के साथ किस तरीके से शुरू हुई, कब लगा कि आपको इसी फील्ड में आना है, और फिर as an entrepreneur, as a businessman भी किस तरीके से आपने चालू किया?
हमने शुरू किया 2012 में। 2012 से हम टेलीकॉम को एक सर्विस देते थे, जो टॉक टू एस्ट्रोलॉजर की एक सर्विस होती थी, जिस पे आप नंबर डायल करके और एस्ट्रोलॉजर से बात कर सकते थे।
ओके,
उसके पहले हमने पढ़ाई लिखाई की और उसी के दौरान हमने पीएचडी भी एस्ट्रोलॉजी में की, और मैं थर्ड जनरेशन एस्ट्रोलॉजर हूँ। मेरे दादा भी एस्ट्रोलॉजर थे, मेरे फादर भी थे, और मैं हाँ घर में से ये कहीं ना कहीं मिला हुआ है।
तो घर में ही इंस्पिरेशन थी पूरी।
वैसे हम लोग तीन भाई हैं, लेकिन मैं सिर्फ एस्ट्रोलॉजी में, बाकी दो लोग हैं वो दोनों इंजीनियर हैं, वो अपना काम करते हैं। उसके बाद 2012 में जब हमने स्टार्ट किया टेलीकॉम के साथ, तब बहुत सारे लोग ये काम कर रहे थे, लेकिन धीरे धीरे क्योंकि सर्विस मेरी बहुत अच्छी थी और कहीं ना कहीं मेरे पास जो एस्ट्रोलॉजर की एक टीम है वो बहुत बड़ी है, छः से सात सौ एस्ट्रोलॉजर मेरे पास इन हाउस काम करते हैं, जो एक अपने में बड़ा एक सेटअप है। और ऐसा अभी भारत में लोगों के पास नहीं है। जो भी लोग हैं वो आज भी जो लोग ऐप पे काम कर रहे हैं, सब जो मार्केट प्लेस एस्ट्रोलॉजर हैं उन पे कहीं ना कहीं डिपेंडेंस है। और हम हमारे पास खुद के एस्ट्रोलॉजर्स बहुत बहुत बड़ी एक टीम हमने बनाया और लगभग दस साल में ये जर्नी हमने बनाई ये 2022 तक। तो ये काम यहाँ से एक स्टार्ट हुआ।
और ये वामा ऐप कब आप लोगों ने लॉन्च करी एंड एग्जैक्टली वामा मीन्स क्या, थोड़ा बताएं ऑडियंस को।
वामा मीन्स होता है वर्चुअल एस्ट्रोलॉजी मंदिर ऐप। तो वर्चुअल मतलब वर्चुअली आप घर से बैठ करके किसी भी एस्ट्रोलॉजर से घर बैठे आप फ्री में बात कर सकते हैं।
ओके,
नंबर वन, ये फर्स्ट टाइम फ्री होता है। आप कॉल और चैट के माध्यम से बात कर सकते हैं, हमारे किसी भी एस्ट्रोलॉजर से बात कर सकते हैं। दूसरा, मंदिर ऐप जो हमने बनाया ये थोड़ा डिफरेंट था।
ये क्योंकि मंदिरों पर किसी ने काम नहीं किया। जितने भी लोग आए, इंटरप्रेन्योर हुए या जो भी डिजिटल से लोगों से जुड़े, किसी ने मंदिर पे नहीं उस तरीके से काम किया कि मंदिर के पंडितों की वृत्ति कैसे आगे बढ़ सकती है या मंदिर के जो लोग हैं उनको कैसे आगे बढ़ाया जा सकता है, सनातन धर्म को कैसे आगे बढ़ाया जा सकता है, उसके लिए क्या काम किया जाना चाहिए। ये ये मेरी एक सोच थी कि क्यों ना ज्योतिष और मंदिर को एक तरीके से एक बना दिया जाए और वर्चुअली दोनों पैरेलली काम कर पाए।
Okay.
क्योंकि एस्ट्रोलॉजी में तो आप देखेंगे कि बहुत सारे ऐप आपको वैसे भी दिख जाएंगे जो एस्ट्रोलॉजी प्रोवाइड करते हैं, लेकिन ये दोनों चीज़ें कोई नहीं देता है। अभी भी कोई लोग कॉपी करने की अभी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अभी भी कोई उस तरीके से सक्सेसफुली नहीं दे पा रहा है।
<laughs> क्योंकि इसमें मंदिरों से जो टाइप करना है वो एक डिफिकल्ट पार्ट है।
हाँ, ये ये बहुत बड़ा, क्योंकि देखिए किसी आ, किसी ऐसे व्यक्ति को आपको जो जाके समझाना हो, मार्केटिंग करना हो तो बहुत इजी है।
Is is that the reason?
आप दस हज़ार के पंद्रह हज़ार के लोग रख लीजिए, जाके मार्केटिंग करेंगे, आपका प्रोडक्ट सेल कर देंगे। मंदिर पे कोई सेल्समैन जाके सेल नहीं कर सकता। वो एक बहुत डिफ़िकल्ट डिफ़िकल्ट चीज़ है अपने में, क्योंकि मंदिर एक किसी महंत के हाथ में है और वो बहुत स्पिरिचुअल आदमी होता है, अपने आसपास बहुत लिमिटेड लोगों को रखता है। अगर आप देखिए तो वो सलाह तो बहुत लोगों को देता है, लेकिन अंदर में बहुत कम लोग उसके आसपास होते हैं। उसका कहीं ना कहीं डर होता है या उसको लगता है मेरी इमेज ना ख़राब हो जाए या कुछ बहुत सारी चीज़ें होती हैं।
सही बात है।
तो मंदिर पे एक्सेस पाना थोड़ा मुश्किल होता है। तो मैंने ये ये सोचा कि मैं जितनी भी लोग यहाँ पे नहीं आ पा रहे हैं, मान लीजिए मंदिर पे नहीं आ पा रहे हैं, दर्शन नहीं कर, मान लीजिए कि हेल्थ ख़राब है किसी व्यक्ति का, उम्र ज़्यादा हो गई, मान लीजिए आपके दादा हैं, वो महाकाल का दर्शन नहीं कर सकते हैं या वहाँ नहीं जा सकते हैं, तो या आपके घर वाले लोग कुछ विदेश में बैठे हैं जिनको मांगलिक दोष है, वो पूजा नहीं करा सकते वहाँ, उनको आना पड़ेगा यहाँ दुबई से, मान लीजिए यहाँ आना पड़ेगा, तब वो कराएंगे। तो इसमें वामा क्या कर सकता है, ये कॉन्सेप्ट।
राइट, ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है because मैं खुद भी गांव का बैकग्राउंड मेरा है, मेरे काफ़ी सारे रिलेटिव्स गांव में रहते हैं, तो कई बार एक्चुअली उस ऑथेंटिक जगह पे जा कर के वो पूजा कराना मुश्किल हो सकता है, और यहाँ पे आप अगर ऑनलाइन ही करा दें तो I think it's a unique value for them. But यहाँ पे एक सवाल उठता है कि एक तो जो आप फिज़िकल जाते हो तो वो जो एनर्जी आप एक्सपीरियंस करते हो, वो जो रियल वाइब्रेशन एक्सपीरियंस करते हो, और ऑनलाइन में जो देखते हो, क्या आपने कुछ डिफरेंस देखा है? क्या दोनों के इम्पैक्ट में कुछ डिफरेंस होता है, फीलिंग में डिफरेंस होता है, उसको आप कैसे कैटर करते हो?
देखिए, मंदिर एक ऊर्जा की जगह है, एनर्जी की, एनर्जी का पुंज है वहाँ पे, वहाँ पे भगवान स्वयं विद्यमान है और आप जाते हैं, जाने से ही कष्ट दूर हो जाता है, ये सत्य है, इसमें कोई कोई दो राय नहीं है। लेकिन क्या बिना जाए भी कष्ट दूर हो सकता है? तो मैं कहूँगा बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि देखिए ईश्वर के सामने आपका अगर नाम लिया जाए कि योगेंद्र जी आपको प्रणाम कर रहे हैं, सपोज करिए, तो निश्चित रूप से आप उनको आशीर्वाद देना चाहेंगे। जैसे कोई भी व्यक्ति आए आपसे कहे कि उन्होंने आचार्य जी ने आपको प्रणाम किया है, तो आप मन से क्या कहेंगे कि ठीक है आचार्य जी, मैं भी आपको प्रणाम करता हूँ, मैं भी आपको आशीर्वाद देता हूँ, अगर आप बड़े हैं तो आप आशीर्वाद देंगे।
राइट।
तो ईश्वर के सामने अगर आप बैठ करके मेरे नाम पे कुछ पूजा पाठ करेंगे मेरे बिहाफ पे, तो डेफिनेटली आपको वो फल जरूर मिलेगा। और इस शास्त्र का भी एक नियम है कि प्रतिनिधि के रूप में कोई भी व्यक्ति आपकी पूजा कर सकता है, प्रतिनिधि एक बनाया जाएगा।
Okay okay okay.
और आज भी आप घर में जब पूजा पाठ करते हैं तो बहुत बार आप जब महामृत्युंजय जप या कोई भी जप ग्रहों का जब पूजा पाठ कोई भी कराते हैं तो आपके बिहार पे पंडित ही बैठ के करता है, सारे मंत्र तो वही जप करता है, लेकिन वो आपको जप फिर ट्रांसफ़र करता है प्रसाद के स्वरूप में, श्रेयोदान के रूप में, बहुत सारी और विधि है शास्त्र की जिसके स्वरूप में आपको दान करता है। तो सेम कॉन्सेप्ट बामा का है कि अगर आप मेरे पास कोई पूजा पाठ कराते हैं तो आपको उस जगह का एक ऑथेंटिक प्रसाद आपके घर जाता है, आपको ट्रांसपेरेंसी के लिए एक वीडियो बना के भेजते हैं, लाइव आप पूजा को देखते रहते हैं, पूरे टाइम लाइव पूजा ऐप पे चलती रहती है मेरे और बामा ऐप पे, और वहाँ आप लाइव पूजा हमारी देख सकते हैं, ताकि आपके अंदर ये हो कि नहीं मेरी पूजा मेरे नाम से हो रही है, ये इसके लिए।
okay.
तो मैं ये कहूँगा कि अगर आप नहीं जा सकते हैं, जाए तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप नहीं जा पा रहे हैं किसी भी कारणवश, तो आप वामा ऐप के थ्रू आप पूजा पाठ करा सकते हैं और आपको उसका पूरा फल मिलेगा। ऐसा नहीं है कि कोई फल नहीं मिलेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं।
सबसे ज़्यादा क्या क्वेश्चंस लोग लेकर के आते हैं ऑनलाइन में, आपने अगर देखा हो तो?
सवाल जो है ना योगेंद्र जी, उम्र के हिसाब से बदल जाता है।
हाँ।
जैसे ही आपका एज बदलेगा, जैसे आप जब 18 साल के थे तो आपके मन में था कि मैं एजुकेशन में कितना और कर पाऊँगा, या मैं ये जो अभी आईआईटी क्रैक करना चाह रहा हूँ हो पाएगा कि नहीं है हो पाएगा। और दूसरा आजकल के बच्चों में थोड़ा एक सवाल और आ जाता है कि मेरा रिलेशनशिप कैसा रहेगा, या तो 18 से 25 के बीच में कहीं ना कहीं ये ये दो सवाल होते हैं। तो हर एज में सवाल, अब व्यक्ति वही है, 35-40 में आप चले जाएंगे तो आप कहेंगे मेरी ग्रोथ कितनी होगी, मेरा घर बन पाएगा कि नहीं बन पाएगा। तो एज के अकॉर्डिंग सवाल है एक्चुअली, सब कुछ एज पे डिपेंड करता है कि आपकी एज क्या है, तो सवाल उसके हिसाब से बदल जाते हैं आदमी के, व्यक्ति वही होता है, सवाल बदल जाएगा।
तो आजकल क्या सवाल अगर अगर डिवाइड कर लें अपन की जो टीनेजर्स हैं वो आ रहे हैं पूजा वगैरह के, क्या उनका इंटरेस्ट है टीनेजर्स का?
बिल्कुल टीनेजर्स सबसे ज़्यादा आ रहे हैं, और वो मैं देखता हूँ कि उनका जो एजुकेशन वाला पार्ट है उसका सवाल एक होता है। दूसरा जो रिलेशनशिप से रिलेटेड लोग हैं, जो कहीं रिलेशन में है, किसी के साथ उनका अफेयर है या कोई बातचीत चल रही है, किसी से प्रेम है उनको, तो वो लोग भी आते हैं। और सबसे ज़्यादा अगर मैं देखूं तो आज वही लोग सबसे ज़्यादा आ रहे हैं और उन्हीं की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा बामा सॉल्व भी कर रहा है, अगर आप ऐसे देखें।
सो, क्या आप सोल्यूशन देते हैं मुझे दोनों का ही बताइए आपकी। एजुकेशन के लिए तो I think कि मेरा बोर्ड में अच्छा मार्क्स आ जाए या कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में क्रैक कर लूँ, तो उसके लिए क्या सोल्यूशन आप देते हैं उन्हें?
देखिए, उसके लिए एक मंदिर है, है ना, जो भगवान श्री राम ने जहाँ पे शिक्षा अपनी प्राप्त की।
अच्छा।
हाँ, अयोध्या में विद्याकुंड उसको बोला जाता है, विद्याकुंड।
विद्या कुंड।
तो हमारे यहाँ एक पूजा है जिसमें आप आकर के अपने बच्चे के नाम से या बच्चा खुद भी वो आकर के विद्याकुंड में जा कर के अपनी पूजा बुक करा सकता है अयोध्या में, और वो पूजा लाइव आप देख सकते हैं, जिससे आपकी, देखिए पढ़ना पड़ेगा, परीक्षा को पास करने के लिए पढ़ने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है, ये एकदम साफ सी बात है।
अच्छा भाई आपने बताया।
हाँ <laughs> लेकिन ईश्वर की सत्ता आपको हमेशा आगे बढ़ाने में काम करती है। प्रयास आपको करना पड़ेगा, उठ करके आपको जाना पड़ेगा, आप वहाँ गंतव्य तक पहुँच जाए, इसके लिए ईश्वर का साथ जरूरी है। तो जो आप चाहते हैं ज़िंदगी में करना, उसके लिए वामा आपकी पूरी मदद कर सकता है, स्पिरिचुअल गाइड होकर के आपके साथ लगा रहेगा और आपको गंतव्य तक, डेस्टिनेशन आपके पास, आप वहाँ तक पहुँच जाएंगे अपने डेस्टिनेशन।
वामा का संस्कृत में मीनिंग क्या होता है? इसका संस्कृत मीनिंग भी है ना कुछ?
हाँ, वामा वैसे अर्धांगिनी को भी वामांगी कहा जाता है और माँ लक्ष्मी का नाम है एक्चुअली वामा, लेकिन हम लोगों ने इस भाव से उसको नहीं रखा था कि वामा लक्ष्मी जी का नाम इसलिए रखा जाएगा।
अच्छा। अच्छा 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 वो
वामा इसलिए रखा जाएगा क्योंकि वर्चुअल एस्ट्रोलॉजी मंदिर ऐप शॉर्ट फॉर्म वामा हुआ, बाद में वो लक्ष्मी जी का स्वरूप हो गया, वो अलग विषय है, लेकिन उसका इंग्लिश है।
<laughs> अच्छा वो कोइंसिडेंस है कि ऐसा बन गया।
हाँ, ये कॉन्फिडेंस है कि ऐसा कोई उद्देश्य नहीं था कि इसको ऐसे रखना।
ओके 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 समझ गया। तो एजुकेशन में तो ये मंदिर आपने बता दिया।
एजुकेशन में आप यहाँ पे जाएं। दूसरा, जब आपको प्रेम संबंधी कोई समस्या है कि किसी भी प्रकार की, आप
ओके। क्या क्या प्रकार की हो सकती है? एक तो जैसे ब्रेकअप के लिए लोग आते हैं कि किसी से प्यार करते थे ब्रेकअप हो गया। कोई इसलिए भी आता है कि प्यार मिल नहीं रहा है कोई मिल जाए मुझे इसलिए भी आते हैं कोई।
नाना रूप धरो भूत्वा, बहुत सारे तरीके की प्रॉब्लम है। देखिए, इसको कैटर करना, बताना ये थोड़ा मुश्किल है कि ये ये होता है, लेकिन जितनी बातें आप बोल रहे हैं उस सब के लिए लोग आते हैं कि मेरी गर्लफ्रेंड छोड़ के चली गई है, मुझसे बात नहीं कर रही, एक साल हो गया है, क्या वापस आ जाएगी, अभी तीन दिन से बात नहीं हो रही, ब्लॉक कर दिया है तो क्या बात हो जाएगी। <laughs> तो हर तरीके के लोग आते हैं, ऐसा नहीं है। तो हर बात बात के प्रकार की समस्याएं हैं लोगों के पास, वो सारी समस्या लोग लेकर के आते हैं। तो पर्टिकुलर कोई एक समस्या नहीं की, लेकिन हाँ सोल्यूशन ये है कि उसमें दो तीन पूजाएं हम हमने रिसर्च, क्योंकि मैं मंदिरों पे रिसर्च करता हूँ कि जो पौराणिक हमारे पुराने टेम्पल्स हैं जिनकी मान्यता बहुत ज़्यादा है लेकिन वो आप तक नहीं है, उसको मैं अपने ऐप पे ले आता हूँ।
इसका सोल्यूशन क्या देते हैं? यहाँ इसके लिए कौन सा मंदिर है? ओके।
जैसे उज्जैन में एक मंदिर है विक्रांत भैरव करके, विक्रांत भैरव पे प्रेम प्राप्ति के लिए या किसी भी चीज़ की प्राप्ति के लिए अगर वहाँ पूजा कराई जाती है तो मैं कह सकता हूँ कि सौ प्रतिशत आपको लाभ मिलेगा और सब सारी पूजा वामा पे वर्चुअल करा सकते हैं जिसका आपको लाभ मिलेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। दूसरा सबसे बड़ा स्थान है कामाख्या देवी।
कामाख्या पीठ, मान लीजिए विवाह हो गया है है ना, पत्नी से मनमुटाव चल रहा है या पति से आपका मनमुटाव चल रहा है, किसी भी तरीके की आपकी रिलेशनशिप में समस्याएँ हैं, तो आप कामाख्या देवी में भी हमारे ऐप के, ये आसाम गुवाहाटी के पास में ये टेंपल है।
कहाँ पे है ये मंदिर? ओके।
देवी जी के योनि का स्थान माना जाता है कि उनके जो अंग गिरे उसमें योनि वहाँ पे गिरी, तो उसका एक मैं आपको नहीं पता होगा कि साइंटिफिक आज भी आप वहाँ जा कर के देख सकते हैं कि जैसे जो मासिक धर्म होता है महिलाओं का, हाँ, वो पाँच दिन का अगर है तो पाँच दिन उस मूर्ति से आज भी ब्लड निकलता है।
ओके। मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होती है, ओके।
वहाँ एक कपड़ा लगाया जाता है बाकायदे और वो कपड़ा पूरा लाल रंग का हो जाता है। हर महीने का ये नियम है और उस कपड़े की बड़ी महत्ता है, लोग उसको बहुत पाना चाहते हैं और अपने घर में रखना चाहते हैं क्योंकि वो कहते हैं कि एनर्जी का स्वरूप आज भी ये है। मतलब इसमें कोई आप जाएंगे पता करेंगे तो ये आपको पता भी चल जाएगा।
तो जो अगर इंटीमेट रिलेशन अगर ठीक नहीं है तो वो वहाँ पे ठीक होते हैं।
वो वहाँ पे अगर उन अपने नाम से आदमी कोई पूजा पाठ वहाँ कराता है या जा करके माँ का दर्शन करता है तो मैं कह सकता हूँ कि आपकी ज़िंदगी से वो प्रॉब्लम सदा के लिए ख़त्म हो जाएगी।
और जो कई लोग होते हैं जिनको आजकल बेबीज़ ना होने का, इनफर्टिलिटी का बहुत प्रॉब्लम होता है, तो उसमें भी लोग जाते हैं वहाँ।
यहाँ ये देखिए, बिल्कुल उसमें भी उनका सबसे बहुत बड़ा रोल है और वहाँ पे भी ये पूजा कराई जा सकती है और करा करके आपको संतान की प्राप्ति हो सकती है। लेकिन जो मैं कहा तो मैं कहा ना, मैं रिसर्च करता रहता हूँ कि कहाँ पे सबसे ज़्यादा बेस्ट हो सकता है, तो नेपाल में पशुपतिनाथ मंदिर में संतान प्राप्ति के लिए सर्वोत्तम जगह है। अगर किसी को संतान आपने बोला कि नहीं हो पा रही, कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं, बार बार प्रॉब्लम्स हो रही, मिसकैरेज हो जा रहे हैं, सब हो जा रहे हैं, तो आप हमारे हमारे ऐप पे भी वो है, वहाँ के तीर्थ क्षेत्र में हम पूजा कराते हैं और वो सारा प्रसाद वहाँ से आपके घर पे हम भेजते हैं और उससे लोगों का कल्याण करते हैं। ये एक माध्यम है। तो अगर किसी को संतान से संबंधित कोई समस्या है कि संतान पढ़ाई नहीं कर रहा है, संतान आगे नहीं जा पा रहा है, संतान हो नहीं रही है, किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या संतान से रिलेटेड है, तो आप पशुपतिनाथ तीर्थ क्षेत्र वाली जो पूजा है आप वहाँ पे जाके बुक करके और पूजा कराएंगे तो निश्चित रूप से आपको उसका लाभ मिलेगा।
और अगर वहाँ नहीं जा सकते तो ऐप पे आप लोग भी करवा रहे हैं उसे।
बिल्कुल ऐप ऐप पे, मेरे ऐप पे अवेलेबल होती है, आप आकर के वहाँ बुक कर सकते हैं और पूरा प्रोसेस है। आप बुक करेंगे तो आपका नाम और गोत्र लिया जाएगा, नाम गोत्र आपने मान लीजिए मिस कर गए तो आपको फ़ोन आएगा, फ़ोन करके नाम गोत्र लेते हैं। फिर जब पूजा होती है एक दिन पहले आपको मैसेज देते हैं इस टाइम फ्रेम में आपकी पूजा हो रही है, आप पूजा में पार्टिसिपेट कर लीजिएगा। तो इस तरीके की पूरी व्यवस्था है। फिर आपको पूजा हो जाने के बाद आपको कॉल जाता है कि आपकी पूजा आपको लगी कैसी, सा, सारा एक प्रोसेस है।
रिलीजन और टेक्नोलॉजी दोनों को आपने बहुत अच्छे से कंबाइन किया है मॉडर्न डे के हिसाब से आप लोगों ने पूरा अडेप्ट करके दिया है। दैट्स ब्यूटीफुल. सो और क्या क्या प्रॉब्लम्स है? आई थिंक मैं फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स पे भी कई बार क्लासेस लेता हूँ कि मनी psychology पे, तो लोग बहुत लोन वाले लोग बहुत आते हैं कि उधारी बहुत चढ़ती जा रही है, उसको कैसे ठीक करें। तो उसके लिए भी कोई उपाय आप लोग बताते हैं? कोई मंदिर है जिसमें आप लोग पूजा करते हैं?
अगर किसी को लोन है ज़िंदगी में, किसी किसी भी प्रकार का कर्ज है, एक माता पिता का कोई कर्ज है जो आप नहीं उतार पाए, बहुत लोग ऐसे होते हैं कि उनको बाद में रियलाइज होता है कि हम माँ सेवा नहीं कर पाए, तो उनका एक कर्ज है उनके पास है, मातृ ऋण उसको कहा जाता है, पितृ ऋण कहा जाता है। धन का ऋण तो है ही है, ये सब भी ऋण है साथ साथ, ऐसा नहीं है। और इस ऋण को भी आपको चुकता करना पड़ता है।
पर वो चुक माता पिता का ऋण चुकाया जा सकता है? संभव है ये?
नहीं देखिए, कुछ कुछ हद तक माता पिता गुरु ये सब का भी ऋण है हमारे ऊपर। माँ ने आपको गर्भ में रखा और आपने उसकी उस तरीके से सेवा नहीं की जब उसको जरूरत थी, तो ये ऋण हो गया ना आप पे। जब आपका समय था तो आपने पूरा नहीं किया, बैंक से तो आपने ले लिया, जब आपको देना था तो आपने दिया नहीं, तो बदले में बैंक भी तो कुछ करेगा आप पे, ना चाहते हुए भी कुछ ना कुछ आप पे एक्शन देगा, ना चाहते हुए भी। तो माँ तो कभी भी एक्शन के मोड में होती नहीं, माँ तो माँ है। तो लेकिन कुछ न कुछ आपको उसका अंश भोगना पड़ता है, ये मान ये मान्यता है, हमारे शास्त्रों की भी मान्यता है। तो मातृ ऋण, पितृ ऋण, देव ऋण, गुरु ऋण, किसी भी प्रकार का ऋण हो या धन का ऋण हो, जैसे आप आजकल लोग ज़्यादा परेशान हो उस, तो इसके लिए एक उज्जैन में ही एक ऋण मुक्तेश्वर महादेव मंदिर है, बहुत पुराना मंदिर है।
ऋण मुक्तेश्वर नाम ही है।
हाँ, ऋण ऋण ही, ऋण मुक्ति नाम ही है, और उस पूजा का हमारे यहाँ नाम ही है ऋण मुक्ति, ऋण मुक्ति पूजा।
अच्छा, ओके,
तो वो ऋण मुक्ति पूजा का असर ही यही है कि आप अगर वहाँ पे, मैं थोड़ा उसका बैकग्राउंड आपको बता दूँ कि राजा हरिश्चंद्र जी ने वहाँ पे अपने ऋण को खत्म करने के लिए वहाँ पे पूजा किया।
श्योर श्योर। अच्छा,
वहाँ पूजा करने के बाद उन वो ऋण से मुक्त हो गए। वहीं पे उन्होंने भगवान शिव की बरगद के पेड़ के नीचे एक भगवान शिव की स्थापना की, बड़ा सिद्ध बड़ा जागृत स्थान है। अगर वहाँ पे पूजा कराई जाए और वहाँ कुछ चीज़ें चढ़ती हैं, जैसे दाल हुआ है ना, पीला कपड़ा हुआ, हल्दी हुआ, ये सब वहाँ चढ़ता है। अगर वो सब चढ़ाया जाए आपके नाम से तो निश्चित रूप से आप ऋण मुक्त हो सकते हैं। जो आजकल की समस्या, किसी भी प्रकार का ऋण, खाली धन का ही ऋण नहीं, किसी भी प्रकार का ऋण, तो आप हमारे ऐप पे आकर के वो पूजा भी बुक करके पूजा भी करा सकते हैं।
किसी भी प्रकार का ऋण या सिर्फ धन?
अगर जाएं तो बहुत अच्छी बात है, आप जा करके भी आप पूजा कर सकते हैं। दोनों में कोई भी, दोनों चीज़ें हैं, आप ये आपकी स्वेच्छा है। ये तो मैं आपकी सरलता के लिए ये ऐप हमने बनाया है कि आप अगर नहीं जा सकते हैं और आप टेस्ट करना चाहते हैं तो आप एक बार यहाँ टेस्ट कर लीजिए, फिर जाके जब वहाँ कभी जाइएगा तो वहाँ चले जाइएगा।
और भी कोई मंदिर है या एक ही ये स्पेसिफिकली है? और भी ऑप्शंस हैं?
देखिए, ऋण मुक्त, ऋण मुक्ति का मंदिर सिर्फ एक ही है,
तो इस मंदिर में देवता कौन से होते हैं? जैसे शिव, विष्णु, शिव का स्वरूप वहाँ पे होते हैं।
शिव, भगवान शिव का स्वरूप है। हाँ शिव का ही स्वरूप है।
तो शिव जी का ऋण से कैसे लिंक हुआ? मतलब कभी उनकी जो शक्तियों की बात होती है तो उसमें इस जनरली पैसा लक्ष्मी जी के साथ जोड़ा जाता है, तो ये लिंक कैसे है?
देखिए, ऐसा है ना कि जिन्होंने स्थापना की, उनके आराध्य भगवान शिव रहे होंगे।
अच्छा।
जैसे संतों, जो बड़े बड़े संत हुए, महात्मा हुए, धर्माचार्य हुए, उनके जो आराध्य होते हैं, वही आराध्य वहाँ वहाँ पे स्थापित कर देते हैं, वहाँ पे एनर्जी डाल देते हैं। फिर कहते हैं कि आप यहाँ पे आएँगे, इस चीज़ के लिए फ़ेमस जगह है, आप यहाँ पे आइए और यहाँ पूजा करिए और आपको लाभ मिलेगा। तो उन्होंने, हरिश्चंद्र जी ने वो शिव की स्थापना की वहाँ, क्योंकि शिव उनके आराध्य रहे होंगे, तो उन्होंने शिव जी, तो उस पर्टिकुलर मूर्ति के अंदर वो उन्होंने प्राण डाला कि ऋण से मुक्त करने के लिए सिद्ध जगह। इसलिए ऐसा नहीं है कि भगवान शिव का ऋण से कोई लेना देना है और ऐसा कर सकते।
सो और प्रॉब्लम्स जैसे हम, मैं mental health पे बहुत बात करता हूँ, ठीक है। सो इतने सारे लोग आज देखें तो मिलियंस ऑफ लोग हैं जो एंग्जाइटी से गुजर रहे हैं, डिप्रेशन से गुजरते हैं, सुसाइडल थॉट से गुजरते हैं। तो अगर अपनी मेंटल और इमोशनल हेल्थ को अच्छा रखना हो तो उसके लिए भी आप लोग कोई मंदिर या कोई पूजा आ, बताते हैं? ऑफ कोर्स डॉक्टर की मदद तो लगती है, लेकिन डॉक्टर की मदद के साथ साथ अगर किसी का विश्वास है तो I think अगर वो ये भी करना चाहें तो कुछ क्या ऑप्शंस रहते हैं?
देखिए, ऐसा है कि जो mental health हेल्थ खराब होती है व्यक्ति की, उसके पीछे हमेशा कुंडली का भी एक बहुत बड़ा रीजन। चंद्रमा और राहु अगर व्यक्ति की दशा में आया तो मानसिक पीड़ा होनी ही है उसको। अगर चंद्रमा थोड़ा सा भी खराब हो गया, डिस्टर्ब हो गया, राहु शनि के साथ हो गया, किसी के साथ हो गया, अष्टम भाव में हो गया, किसी भी परिस्थिति में वो खराब हो गया, तो चंद्रमा और राहु, चंद्रमा मनसो जाता कहा गया, चंद्रमा मन का कारक है, ठीक है, और राहु एंजाइटी का कारक है। अगर इनमें से दोनों में से कोई भी ग्रह आया कुंडली में, तो जब जब किसी व्यक्ति का मानसिक स्वरूप बिगड़ गया, मन खराब है, रात की नींद नहीं आ रही, तनाव नेसेसरी का हो रहा है, बहुत ज़्यादा थॉट्स गलत गलत आ रहे हैं, तो आप ये मान के चलिए कि राहु और चंद्रमा दोनों में से कोई ग्रह उसकी कुंडली में जरूर आया हो।
ओके।
तो जब भी राहु और चंद्रमा को जब शास्त्र में उपाय की दृष्टि में देखा गया कि क्या दवा लेनी चाहिए, उसमें विद्वानों ने यही लिखा कि चंद्रमा के लिए सर्वोत्तम उपाय है भगवान शिव का रुद्राभिषेक करना, क्योंकि चंद्रमा भगवान शिव के मस्तक पे विराजमान है। अगर आपने देखा होगा तो एक चाँद भगवान शिव के उस पर बना रहता है। तो अगर भगवान शिव की पूजा किया जाएगा तो चंद्रमा बैलेंस होने स्टार्ट हो जाएगा। और भगवान शिव राहु जो है सर्प का वो बनाए, आकार का है। राहु की जो आकृति है वो सर्प के आकार की है और भगवान शिव के गले में सर्प है। तो भगवान शिव की पूजा करके आप दोनों चीज़ों से मुक्त हो सकते हैं। तो हमारे यहाँ उसकी व्यवस्था है और महाकाल
के लिए किसी स्पेसिफिक मंदिर जाने की ज़रूरत होती है या
नहीं, भगवान अगर आप जाना चाहते हैं तो किसी भगवान शिव के मंदिर जाइए। आप दूध में, मैं एक उपाय भी बता देता हूँ जो लोग मानसिक पीड़ा में रहते हैं, दूध में आ, मोती डाल करके चांदी के बर्तन से अगर भगवान शिव को चढ़ाया जाए सात सोमवार, तो निश्चित रूप से किसी भी एंजाइटी, किसी भी तनाव से आदमी दूर हो सकता है। ये एक विधि है। क्या बामा कुछ ऐसा करता है? तो हम आपको कहेंगे कि एक सोमेश्वर महादेव मंदिर है प्रयागराज में। प्रयागराज एक बहुत बड़ी जगह है, उत्तर प्रदेश में ही है। वहाँ पे भगवान चंद्रमा के नाम से ही वो मंदिर कहा जाता है, लेकिन है भगवान शिव का मंदिर। वहाँ पे बामा के द्वारा पूजा आयोजित होती है और लोग जो उससे रिलेटेड होते हैं वहाँ पूजा कराते हैं और उनको लाभ भी मिलता है।
सो लवली आई थिंक जिनका विश्वास है वो जाके अगर करें तो इसमें विश्वास का रोल कितना?
जिनका विश्वास होगा,
जैसे कई लोग होते हैं जो अगर नहीं मानते हैं तो क्या उन्हें भी फल मिल सकता है, या फिर एक विश्वास का बहुत बड़ा रोल है, फेथ होनी बहुत ज़रूरी है,
विश्वास नहीं है तो फल नहीं मिलेगा, चाहे मैं आपको शंकर जी के ऊपर बगल में ही बैठाए रखूं चौबीस घंटे, विश्वास नहीं है तो फल नहीं मिलेगा।
विश्वास होना ज़रूरी है।
विश्वास होगा तो फल मिल जाएगा। आपका मेरे प्रति अगर विश्वास है कि मैं ठीक कर दूंगा तभी आप ठीक हो सकते हैं। अगर विश्वास नहीं है तो मुझे नहीं लगता कि आप ठीक हो पाएंगे और मैं ठीक कर पाऊंगा। दोनों दोनों की एकदम बराबर भूमिका इसमें। तो विश्वास बहुत ज़रूरी है। अगर आपका बामा के प्रति या ईश्वर के प्रति विश्वास है तो आप डेफिनेटली आपको फ़ायदा मिलेगा। और आप टेस्ट करने आएंगे तो टेस्ट टेस्ट भगवान का टेस्ट लोगे तो आप कैसे पार पाओगे, तो मुश्किल है आपके लिए। तो इसलिए आप आप आइए, मन को एकाग्र करके आप जा करके पूजा कराएं या वामा पे कराएं। भगवान की जब भी पूजा की जाए वो निर्विकार स्वरूप से करनी चाहिए। आपके अंदर कोई विकार नहीं होना चाहिए, कोई पाप मन में नहीं होना चाहिए, नंबर वन। नंबर टू, आपकी बहुत कामना नहीं होनी चाहिए कि मतलब मेरा ये ठीक होगा तो मैं पूजा करूंगा। अब आदमी कहता पास हो जाऊंगा एक किलो ला के मिठाई चढ़ा दूंगा आपको, ऐसा नहीं होना चाहिए ना।
<laughs>
भगवान कोई ऐसी सत्ता नहीं है जिसको आपको दोगे तब वो करेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। वो तो ये कहते हैं कि आप पुष्पम पत्रम फलम तोयम कहा गया, पुष्प पत्र फल जल कुछ भी ला करके आपके पास जो हो वो चढ़ाओगे और आपका काम हो जाएगा। लेकिन आपके मन में अगर ये होगा कि काम होगा तब चढ़ाऊंगा तो कभी भी काम नहीं होगा, ऐसा सोचना भी नहीं चाहिए। ईश्वर के पास जाना चाहिए और उनसे, भाई वो अगर ईश्वर है तो वो सब जानता है कि आपके मन में क्या चल रहा है, आप किस भाव से आए हैं। अगर सच में ईश्वर है तो उसको तो पता है कि आप किस भाव से उसके पास आए हुए हैं।
तो उससे बोलने की ज़रूरत नहीं है ना। आप जाओगे और वो काम कर देगा। यही यही सबसे बड़ा अंतर है। लोग क्या करते हैं, दिन भर पूरी लिस्ट करके जाते हैं। भगवान सामने खड़े होंगे तो दर्शन कम करेंगे और अपनी विशेष ज़्यादा बोलते हैं कि ये हो जाए हो जाए हो जाए हो जाए। ये बड़ा फ़र्क।
एक हमारी ऑडियंस ने सवाल भेजा है कि जो यूट्यूबर्स हैं वो अपने सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए या फॉलोअर्स गेन करने के लिए भी कोई मंदिर है क्या? कि कई हैं जो बहुत लगातार कंटेंट बना रहे हैं लेकिन फिर भी उनको रिजल्ट नहीं मिल रहे हैं, तो उसके लिए क्या कर सकते हैं?
उनको कहिए सबसे पहले वामा पे आए और भविष्य दिखवाएँ कि कहाँ उनका भविष्य है। सबसे पहले महत्वपूर्ण तो यही है कि क्या यूट्यूब बनाने में आपका भविष्य है कि नहीं है। भाई ज्योतिष ज्योतिष का मतलब तो यही है ना, ये सही रास्ता दिखाती है कि ये रास्ता आपके लिए ठीक नहीं, ये रास्ता आपके लिए ठीक।
ओके।
अगर आपके लिए बना ही नहीं है तो आप तो हमेशा स्ट्रगल करते रहोगे, पूजा पाठ कराते रहोगे और आपका काम नहीं होगा। तो पहले ये चेक करिए कि क्या ये रूट ठीक है कि नहीं। उसके बाद एक उपाय है कि माँ दुर्गा और भगवती की या शुक्र ग्रह की अगर आदमी पूजा करे, है ना, तो उससे वो बहुत जल्दी फेम, नाम और नाम और फेम दोनों हो उसका हो सकता है।
ओके, शुक्र ग्रह से।
शुक्र ग्रह, शुक्र ग्रह ही जो आजकल की जो ये सारी चीज़ें हैं, जैसे यूट्यूब हुआ और ये सारी चीज़ें जितनी भी हैं, उसको आगे बढ़ाने में मीडिया एक तरीके से शुक्र मीडिया का कारक होता है।
ओके।
तो कोई भी मीडिया हुआ उसको बढ़ाने के लिए शुक्र महत्वपूर्ण ग्रह है। अगर शुक्र वीक है आपका, जैसे आप देखिए अब इतने पॉपुलर हैं, तो शुक्र आपका अच्छा होगा तभी आप पॉपुलर, नहीं तो आप होते ही नहीं कभी। ये ये सबसे बड़ी उसकी खासियत है उस ग्रह। और आपकी कुंडली में होगा कि आप इस डायरेक्शन में जा करके कुछ धनार्जन कर सकते हैं, लोगों का कल्याण कर सकते हैं, लोगों के बीच अपनी बात रख सकते हैं। बहुत बड़ा विषय है ना, जैसे आप जो काम कर रहे हैं तो बहुत बड़ी चीज़ है, सामान्य तो नहीं।
यस यस हाँ, आई थिंक जहाँ तक मुझे याद है कि देखते थे बचपन में तो टीचिंग लिखा हुआ था मेरे, आई थिंक हमारे कोई गुरुजी थे जो वो निकालते थे कुंडली, तो उन्होंने कहा था कि टीचिंग लाइन में ये जाएगा और शुक्र आई थिंक मेरा एक्चुअली अच्छा है शायद तक।
<laughs>
सो, क्या मिसकंसेप्शन है लोगों के एस्ट्रोलॉजी को लेकर के? बहुत से लोग हैं जिनको अलग-अलग प्रकार के विश्वास और अलग-अलग प्रकार की धारणाएं रहती हैं, ठीक है। सो कई बार साइंटिफिक एविडेंस की बात होती है तो वेस्टर्न वर्ल्ड में देखें तो दे टॉक अबाउट इट कि इसका कोई एविडेंस बेस नहीं है, ये सिर्फ विश्वास और अनुभवों पे चल रही है। तो इस पे आपका क्या जवाब है?
नहीं, ऐसा नहीं, बिल्कुल भी नहीं।
ऐसा बिल्कुल नहीं है। जी।
देखिए ऐसा है कि ज्योतिष जो शास्त्र है, जो ग्रहों की गणना आप मान लीजिए, जो आज लोग मंगल पे जा रहे हैं, ये तो हमारे शास्त्र में बहुत पहले ही लिख दिया गया ना कि मंगल का रंग रंग लाल है, वहाँ की भूमि लाल कलर की है, ये तो पहले ही लिख दिया गया। उसको भूमिजा बोलते भी हैं मंगल को, भूमि का पुत्र कहा जाता है मंगल को। तो ग्रहों की जो गणनाएँ की गई हैं, आज भी आप देखिए, आज के 200 साल 100 साल पहले आप देखिए, अभी भी पंचांग में लिखा रहता है कि बारिश इस वक्त होगी। बहुत सारा नियम है कि हमारे जो पूर्वज लोग थे, जो विद्वान लोग थे, वो पहले लिख देते थे कि बारिश इस वक्त होगी, इस ग्रहों की गणना के अनुसार बारिश का सबसे अच्छा दिन ये पाँच दिन होगा, जो आज मौसम विभाग आपको बताता है। सोचिए कि ज्योतिष इस कैटेगरी की है और उन्होंने दूरियाँ बता दी कि सूर्य ग्रह की दूरी इतनी है, चंद्रमा की दूरी इतनी है। आज लोग उसको प्रूफ कर रहे हैं। तो ग्रह और ज्योतिष पूरा ग्रहों पे डिपेंडेंट है। देखिए, हर चीज में विश्वास और अविश्वास दोनों है। मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि भाई आ, लोगों का ये मत नहीं है, लोगों का मत ये हो सकता है। और कर्म फल सिद्धांत है ज्योतिष। कर्म फल सिद्धांत का मतलब यह है कि अगर आप कर्म कर रहे हैं तो आप उसका फल आपको मिलेगा जरूर, लेकिन कब मिलेगा यह विषय बहुत बड़ा है।
ओके। अच्छा।
कब मिलेगा यह ज्योतिष बता देगी आपको कि कब मिलेगा। आप तो कर्म कर रहे हैं, फल मिलेगा, ये तो तय हो गया, लेकिन ये कब मिलेगा ये बताने वाली ज्योतिष है कि आप आईएएस की तैयारी कर रहे हैं पिछले चार साल से, क्या इस साल क्रैक होगा? ज्योतिष बता सकती कि हाँ इस साल क्रैक होगा, इस साल निकलेगा।
इसमें एक्यूरेसी कितनी रहती है? जैसे कई बार कई बार मैं देखता हूँ कि कई एस्ट्रोलॉजर्स हैं जो कहते हैं कि इस बार ये सरकार आएगी या फिर ये होगा, लेकिन फिर वो होता नहीं है कई बार।
एक सौ एक परसेंट।
तो उसमें एक्यूरेसी परसेंटेज क्या रहती है और कई बार जो प्रिडिक्शंस होते हैं वो गलत क्यों जाते हैं?
देखिए, जो बड़े ज्योतिषी हैं, जो अच्छे विद्वान लोग हैं, वो आपको कभी भी टीवी पे अपनी बातों को दहाड़ते हुए नहीं मिलेंगे। मैं सही बता रहा हूँ, जो दहाड़ रहे हैं वही फेल हो रहे हैं।
<laughs>
जो विद्वान आदमी होगा वो आपको टीवी पे बैठा, आप जाइए, बहुत से एक से मेरे आ, मैं तो भाई ज्योतिष में पीएचडी का एक से एक प्रोफेसर हूँ, वो कहीं नहीं दिखते हैं। मुझे भी अंदर से लगता है भाई ये, ये लोग देखिए इतने विद्वान हैं, इनकी कहीं कोई नहीं। तो वामा ये बढ़ाने का भी काम कर रही है आगे, और भी ये सब काम कर रहा हूँ मैं, बताऊँगा मैं आपको आगे।
राइट।
लेकिन ज्योतिष मैं कहूँगा कि 101% सही हो सकती है गणना करने वाला, यानी ज्योतिषी जो है वो अगर एक्यूरेट है, सही आदमी है, तो जो कह देगा वही होगा। ज्योतिष इतना बड़ा सच। मैं ज्योतिषी हूँ, मैं पढ़ा हूँ, इसलिए मैं नहीं कह रहा हूँ, मैंने देखा है रियल होते हुए।
तो यानी कि अगर प्रिडिक्शन गलत जाती है तो एरर ज्योतिषी का कुछ एरर है जो जिसकी वजह से उसने इनएक्यूरेट
मेरी कैलकुलेशन है, मैं नहीं कैलकुलेशन कर पाया आपके बारे में, तो इसलिए मैं गलत हो गया। लेकिन ज्योतिष एज ए सिद्धांत, ज्योतिष एज ए सब्जेक्ट, वो कभी भी गलत नहीं है। देखिए, डॉक्टर अगर कोई ऑपरेशन कर रहा है तो डॉक्टर गलत हो गया ना, ना कि जो मेडिकल साइंस है वो गलत हो गई।
राइट।
तो इसलिए अगर कुछ प्रेडिक्शन गलत हो रहा है तो एस्ट्रोलॉजी गलत हो गई ऐसा नहीं है, वो एस्ट्रोलॉजर गलत हो गया पर्टिकुलर, क्योंकि वो पढ़ के नहीं आया ढंग से, इसीलिए वो गलत।
तो जैसा आपने कहा कि हम एक्यूरेटली इवेंट्स कब क्या होंगे ये बता सकते हैं, क्या उन्हें बदला भी जा सकता है? जैसे अगर आ, क्या मृत्यु भी बताई जा सकती है किसी की इसकी मृत्यु कब होगी, और अगर इतना एक्यूरेटली बता सकते हैं तो क्या उसे चेंज भी कर सकते हैं?
देखिए ऐसा है, बताया सब जा सकता है, मृत्यु तक बताई जा सकती है, शास्त्र का पूरा नियम है। आयु निर्धारण उसको बोलते हैं हमारे शास्त्र में। आयु का निर्धारण किया जा सकता है और एक एक सेकंड बताया जा सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अब आया विषय कि क्या बदला जा सकता है, तो बदला बिल्कुल भी नहीं जा सकता, कुछ भी बदल नहीं सकता है। आप चाहे स्टोन पहन लें, चाहे आप पूरी पूजाएं करा डालें, या आप चाहे जो कर डालें, क्या जो लिखा है क्या वो बदल सकता है? और मृत्यु जैसी चीज़ क्या बदल सकती है? तो मैं कहूँगा बिल्कुल भी नहीं बदल सकती। हानि लाभ जीवन मरण जस अपजस विधियाँ, ये छह चीज भगवान के हाथ में, किसी के हाथ में नहीं। हानि लाभ यश अपयश, हानि लाभ जीवन और मरण, छह चीज, जन्म और मृत्यु, ये छह चीज विधाता के हाथ में होती है। ये, ये किसी के हाथ में नहीं कि कोई बदल पाए। जैसे आप ही के हाथ में है रिमोट, तो आप ही बदल सकते हो ना, और कौन बदलेगा? तो विधाता से, भगवान से आप प्रार्थना कर सकते हो। अब ये उसके ऊपर है कि आप कैसी प्रार्थना करें और कितना सुनेगा। लेकिन जो लिख दिया गया है, विधाता ने जो लिख दिया आपके भाग्य में, उसको क्या बदला जा सकता है? तो मैं कहूँगा बदला नहीं जा सकता है, उसका दूसरे तरीके से परिवर्तित किया जा सकता है। कि जैसे मैंने बताया कि ये रास्ते में जाकर के आप गिरने का योग है, तो मैंने कहा कि भाई हेलमेट पहन के जाना, पूरा अपने आप को कवर करके जाना, आज की डेट में गिरने का योग लग रहा है।
ओके,
तो आप जब ये सब कवर करके जाओगे, कवर उसका एक पूजा है, मान लीजिए पूजा हुआ, पाठ हुआ, आप खुद भी अपने ऊपर ध्यान रखोगे, तो आप गिरोगे तो निश्चित है, इसमें तो कोई दो राय है नहीं, क्योंकि गिरना तो है ही है, लिखा है गिरना।
समझ गया, समझ गया।
गिरोगे और हाथ पैर टूटेगा, ये ये भी तय है। क्या क्या और भी चीज़ें डैमेज हो सकती है? तो मैं कहूँगा हेलमेट लगाओगे तो समय चोट नहीं लगे तो मरने के चांसेस कम है तुम्हारे।
तो मतलब डैमेज कम किया जा सकता है, डैमेज कम किया जा सकता है, पेन से सहन करने की शक्ति थोड़ी बढ़ सकती है, वो आ सकती है।
डैमेज कम किया जा सकता, बिल्कुल आपने एकदम सही शब्द प्रयोग किया, डैमेज कम किया जा सकता, शक्ति बढ़ जाती है। ईश्वर के सत्ता के पास जब आप रहते हो तो उसको सहन करने की शक्ति आपकी बढ़ जाती है और आपका एक सेकंड थॉट आ जाता है।
जी।
जैसे ना कि लगता है कि ठीक है, अगर ये नहीं हो रहा तो मैं कुछ और कर लेता हूँ, कोई बात नहीं। नहीं तो जब तक आपके पास ईश्वर की शक्ति नहीं हो तब तक आप उसी के लिए पागल रहते हैं।
तो अभी आप लोग कुछ मेडिटेशंस या और भी चीज़ों पे काम करवाते हैं कि कोई ध्यान हुआ, क्या मंत्र जाप हुए?
इन चीज़ों पे भी आप लोग काम करते हैं?
बिल्कुल, बहुत लोग ऐसे होते हैं जो आते हैं, एस्ट्रोलॉजर के साथ बैठते हैं, उनका टाइम फिक्स है, वो आते हैं, जप करते हैं, पूजा करते हैं। एक अभी हम लोगों ने एक रिसेंटली स्टार्ट किया है कि आपके नाम से, जैसे कि हमने बताया कि आप फ्री एस्ट्रोलॉजर से बात कर सकते हैं, एक पाँच मिनट का सेशन है, आप फ्री कर सकते हैं। वैसे ही हमने एक फ्री पूजा लोगों के लिए बनाई है, जो लोग स्ट्रेस में हैं, तनाव में हैं, जिनका काम नहीं हो रहा है, काम नहीं बन पा रहा है, उनके लिए हमने एक, क्योंकि मैं तो पूजा को ज़्यादा वो करता हूँ, प्रेफरेंस देता हूँ ज़िंदगी में, मुझे लगता है मंत्र जप की शक्ति सबसे बड़ी शक्ति है, इसलिए मैं पूजा पे ज़्यादा काम करता हूँ। तो मैंने एक विद्वान को बैठाया, पंडित जी बैठते हैं, सुबह आते हैं आठ बजे, और बैठ करके आपकी प्रॉब्लम को सुनते हैं और आपके नाम की भगवान से प्रार्थना करते हैं, वो बैठ करके।
तो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों ने ये सर्विस चालू की है।
वो फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, आप आइए और उस पूजा में भाग ले सकते हैं। ये इस तो ऐसे ही ऐसे ही मैं बनाता चला जा रहा हूँ।
बहुत बढ़िया जी।
ये चौबीस घंटे का प्लान है कि चौबीसों घंटे ऐसी पूजाएं हमारे ऐप पे चलती रहे और आप आकर के जब भी आपके पास समय हो, आप आकर के अपने नाम और गोत्र, अपने बच्चों के गोत्र, नाम, माता पिता के नाम गोत्र से पूजा फ्री में आप कराते रहें, कोई दिक्कत नहीं।
ये डिटेल होना कंपलसरी है पूजा के लिए, गोत्र और ये सारी डिटेल्स?
पूजा के लिए नाम जरूरी है और गोत्र जरूरी है आपका। गोत्र नहीं भी पता होता है तो कश्यप गोत्र उसको कंसीडर किया जाता है, शास्त्र का कुछ ऐसा नहीं,
क्योंकि आज कई मॉडर्न जो हैं उनको कई बार पता ही नहीं होता अपनी गोत्र क्या है।
पता नहीं, गोत्र नहीं पता होता। तो हम लोग सब कश्यप ऋषि के संतान हैं। आपको ऐसे बता देते स्टोरी क्या है।
हाँ हाँ बताइए।
हम लोग सब कश्यप ऋषि के संतान हैं। कश्यप ऋषि के बहुत सारे बच्चे हुए जिनको हम गोत्र के नाम से जानते हैं। वशिष्ठ गोत्र हुआ, गर्ग गोत्र हुआ, गौतम हुआ, शांडिल्य हुआ, उनके नाम हुए। तो आपको उनका नाम नहीं पता है तो आप उनके पूर्वज का नाम ले सकते हैं। भाई वंश तो वहीं से चला आ रहा, तो आप किसी का भी नाम, मैं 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 जड़ का आपने नाम ले लिया, तो वो कश्यप ऋषि है।
तो वहाँ तो आप हैं ही।
तो जिसका नहीं पता होता उसके लिए कश्यप गोत्र है, वो कश्यप ऋषि की संतान।
तो जैसे एक, किसी को अपना date of birth properly timing नहीं पता होता है तो उनका भी क्या ये जो आप एस्ट्रोलॉजिकल चार्ट्स वगैरह बनाते हैं वो फिर कैसे बनाते हैं?
एक्यूरेट प्रेडिक्शन के लिए एक्यूरेट डेट ऑफ बर्थ चाहिए ही चाहिए, लेकिन टेम्परेरी आप किसी ऐसी व्यवस्था में हैं जहां आप फंसे हुए हैं, आपको लगता है कि मैं कैसे पूछूं, मेरा तो कुछ डिटेल नहीं है, उसके लिए ज्योतिष शास्त्र का भी एक नियम है, प्रश्न कुंडली, प्रश्न विचार एक विषय है जिसमें आप प्रश्न करते हैं और उसका मैं जवाब देता हूं, और आप यकीन करिए कि वो, वो जवाब अगर ढंग से कैलकुलेशन करके दिया जाएगा तो आपके प्रश्न के हिसाब से सौ प्रतिशत सही हो जाएगा, जबकि आपकी कुंडली नहीं है, पूरी बुक है।
अच्छा। ओके। प्रश्न कुंडली भी एक चीज़ है।
प्रश्न कुंडली भी एक शास्त्र है, ज्योतिष का ही शास्त्र है।
ये तो पहली बार ही सुना मैंने, आई थिंक कभी किसी ने बात नहीं करी इस पे।
ये प्रश्न कुंडली है, एक मूक प्रश्न विचार है। मूक प्रश्न का विचार का मतलब यह है कि आपके मन में क्या है यह भी ज्योतिषी बता सकता है।
अच्छा।
हाँ मूक मतलब गूँगा मतलब कुछ आप बोलिए मत।
ओके ओके
आप आइए मेरे पास बैठिए, बैठ के मैं कैलकुलेशन करूँगा, मैं समझ जाऊँगा कि किस प्रॉब्लम के लिए आप आए होंगे, आपके मन में क्या चल रहा हो। ये मूक प्रश्न भी विचार भी, वो भी ज्योतिष शास्त्र का ही सिद्धांत।
ब्यूटीफुल। कई मैजिशियंस भी करते हैं ना आजकल माइंड रीडिंग, कई मैजिश वो अलग चीज़ है, दिस ये अलग चीज़ है।
हाँ माइंड रीडिंग चलता है, वो तो अलग विषय है, अलग है, लेकिन ज्योतिष शास्त्र की मैं बात करूँ तो ये ये ज्योतिष का विषय है।
जो आप में एक, आप एक बिजनेसमैन भी हैं एक तरीके से, बिकॉज आपने इतना बड़ा टेक्नोलॉजी करके और किया है, तो क्या फ्यूचर देखते हैं आप टेक्नोलॉजी का जो हमारे रिलीजन में इन्वॉल्वमेंट आ रहा है, तो what is the role of technology in future?
देखिए, टेक्नोलॉजी से जो रिलीजन का एक अभी बीच ये अभी बढ़ रहा है जिस तरीके से, तो मैं कहूँगा कि इसमें मेरा जो समाज है, साधु समाज है, संत समाज है, या जो मंदिर के ऐसे लोग हैं जो अभी तक टेक्नोलॉजी यूज नहीं कर पा रहे थे और उससे लाभ नहीं ले पा रहे थे। हर वर्ग लाभ ले रहा था, खाली यही एक वर्ग बचा था जो लाभ नहीं ले पा रहा था। एक तरीके से सनातन धर्म हमारा पीछे था इस वजह से। तो ये सनातन धर्म और तेजी से बढ़ रहा है। आप देखिए कि लोग आपके फ़ोन पे भी लोग दो आरतियाँ और दो फोटो रोज भेजते होंगे भगवान का।
हाँ, मतलब फैमिली ग्रुप्स में तो आती है।
फैमिली ग्रुप्स में आता रहता है कि मंगलवार के दिन हनुमान जी की फ़ोटो आ रही होगी, अलग अलग जगहों की भी फ़ोटो आती है, जहाँ जो विश्वास करता है वहाँ से फ़ोटो आती रहती है।
<laughs> जी जी जो यस जी जी जी।
तो ये देखिए टेक्नोलॉजी का ही तो युग है, इसीलिए तो आप देख रहे हैं। अच्छा, देखने से भले आप इसको इग्नोर करते हैं, लेकिन एक सेकंड के लिए आपके मन में उस ईश्वर के लिए भाव तो जरूर आता है। तो ये टेक्नोलॉजी ही नहीं ये किया ना, नहीं पूरे दिन आप डेटा बना रहे होते हैं, काम कर रहे होते हैं, पॉडकास्ट कर रहे होते हैं, आपके माइंड में नहीं आता। लेकिन जब एक बार आप फ़ोन देखते हैं तो आपको आता है, तो आपको याद आता है आज मंगलवार है, हनुमान जी की फ़ोटो आई। एक सेकंड के लिए उस मंदिर का ध्यान आएगा, उस ईश्वर का ध्यान आएगा। ये बहुत बड़ा परिवर्तन है, आप ऐसे समझ।
राइट।
धीरे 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 पहले लोग इसे वंचित हो रहे थे, दूर होते चले जा रहे थे, अब लोग धीरे धीरे पास होते चले जा रहे हैं। और एक समय आएगा जब टेक्नोलॉजी और आध्यात्म दोनों सेम प्लेटफॉर्म पे खड़े होंगे और दोनों सेम तरीके से आगे बढ़ रहे होंगे, और ये वामा करेगा जरूर।
घोस्ट होते हैं क्या? जो जैसे आप एस्ट्रोलॉजी की बात कर रहे हैं, रिलीजन की बात कर रहे हैं, तो बहुत लोग होते हैं जो कई जगहों पे, जैसे आप मंदिर की बात कर रहे हैं, वैसे कई जगहें ऐसी मानी जाती हैं जो हॉन्टेड जगहें हैं। आई थिंक राजस्थान में भी कुछ जगहें हैं जहाँ पे लोग जाने से घबराते हैं कि यहाँ पे आ, कुछ गलत वाइब्रेशंस रहती है। तो जिस तरीके से मंदिरों में पॉजिटिव वाइब्रेशन है, तो क्या ऐसी जगहें भी होती हैं जहाँ पे नेगेटिव वाइब्रेशन होता है या फिर भूत प्रेत या जिनकी बात की जाती है, उसमें कुछ जिक्र होता है एस्ट्रोलॉजी में?
देखिए, एस्ट्रोलॉजी में ये बताया जा सकता है कि भूत प्रेत आपको कब लग सकता है, कब पकड़ सकता है।
अच्छा।
पहला पहला सवाल तो आपका यह है कि भूत प्रेत होते हैं कि नहीं, तो मैं कहूँगा कि आत्माएं दुरात्माएं दोनों होती हैं।
ओके।
एक आत्मा ऐसी है जो इसकी पर्टिकुलर बढ़िया समय में मृत्यु हुई, एक एज के बाद सत्तर अस्सी साल में, और वो परलोक को चला गया।
वो एक ऐसी आत्मा थी। दूसरी एक आत्मा ऐसी भी है जो इसी संसार में भटक रही है, अभी उसकी मुक्ति नहीं हुई। जो मुक्ति जिसकी नहीं है, जिसको हम भूत प्रेत कहते हैं, वो एक्चुअली एक्सीडेंट में ख़त्म हो गई, आग से जल करके मृत्यु हो गई, कुएँ में गिर करके मृत्यु हो गई। तमाम तरीके की जो ऐसी व्यवस्थाएँ में लोग मर जाते हैं, अकाल मौत, वो कहीं ना कहीं इसी क्षेत्र में अगर उनकी शांति नहीं की गई तो ऐसे ही वो घूमते रहते हैं। और घूमते रहेंगे तो किसी न किसी को पकड़ लेते हैं, भाई की रास्ता बनाता है ना, खाने पीने के लिए भी उसको चाहिए, क्योंकि उसकी मुक्ति तो हुई नहीं, वो कहीं उसको जहाँ जाना था वहाँ गया नहीं, तो रास्ते में है तो कुछ न कुछ तो कहीं ना कहीं जाएगा वो। तो जब जाएगा तो लोगों को कई बार वो दिख भी जाता है, कई बार लोग उससे प्रताड़ित भी हो जाते हैं, कष्ट में भी होते हैं। तो ये होता है। क्या कुंडली में देख करके बताया जा सकता है कि कब ऐसी चीज़ें आपके साथ टकरा जाएंगी? तो मैं कहूँगा कि बिल्कुल बताया जा सकता है। कुछ ऐसे ग्रह हैं हमारी कुंडली में जो दर्शाते हैं कि आपके ज़िंदगी में इस टाइम में ऐसी व्यवस्था से आप फंस सकते हैं। जैसे कहा जाता है कि ये समय सही नहीं है, इस समय गलत मित्र आपको मिल सकते हैं, गलत पार्टनर मिल सकते हैं।
तो क्या होता है, क्या होता है कुंडली में जब ये सब लगने के चांसेस रहते हैं?
देखिए, राहु, शनि और केतु ये जब भी कुंडली में आएंगे, अगर कहीं छः आठ बारह के स्वामी हैं, छः आठ बारह में बैठे हुए हैं, कुंडली के टर्मिनोलॉजी है इसलिए आप ज़्यादा नहीं <laughs> समझ पाएंगे, लेकिन ये भाव है, छठे भाव में, आठवें भाव में, बारहवें भाव से अगर संबंध है इन ग्रहों का, तो ये जब भी दशा में अपनी आएंगे, महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा, सूक्ष्मांतरदशा, प्राण दशा, पांच प्रकार की दशाएं होती है। अगर इन दशाओं में कहीं भी इनकी एंट्री हुई तो आप गलत संगति में पड़ सकते हैं, गलत चीज़ें आपको प्रभावित कर सकती हैं, इन्फ्लुएंस कर सकती हैं। आजकल के बच्चे देखिए तनाव में चले जाते हैं, गलत रास्तों में बहुत बच्चे चले जा रहे हैं, नशा बहुत करने लग रहे हैं, कम उम्र में पता नहीं क्या क्या बच्चे कर रहे हैं, मैं तो बोल भी नहीं सकता हूँ। तो वो गलत ग्रहों की दशाएं हैं, वो पर्टिकुलर वो ग्रह दशा आया तो उसको डाइवर्ट कर दिया इधर। तो ऐसे समय में भी ऐसी भूत प्रेत जैसी वो भी वो भी एक नेगेटिव चीज़ है ना, तो वो भी आप किसी भी व्यक्ति के ऊपर वो प्रभावी हो सकती, ये उसका नियम है ज्योतिष शास्त्र के हिसाब से।
और ब्लैक मैजिक फिर क्या होता है, उसका क्या इसमें कुछ?
देखिए, हाँ, आप देखिए ब्लैक मैजिक बहुत अच्छी आपने सवाल किया। ब्लैक मैजिक कब प्रभाव करता है?
ओके।
ब्लैक मैजिक तभी प्रभाव करेगा जब कुंडली में ऐसी ग्रह दशा चल रही होगी, वो तुरंत काम कर जाएगी, क्योंकि आपको तो आपकी कुंडली में वो, वो पार्ट कमजोर चल रहा है, तो जैसे आप अटैक करेंगे खट से उसके ऊपर काम हो जाएगा। बहुत बार उस व्यक्ति के ऊपर किया जाता रहता है, उसको उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि उसकी ग्रह दशा बहुत स्ट्रांग चल रही है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जैसे कुंडली में खराब ग्रह की दशा आ जाएगी तुरंत आप करेंगे और उसके ऊपर तुरंत हावी हो जाएगा, अटैक कर जाएगा।
एक तो हुआ कि कुछ रिचुअल्स हैं, कुछ बातें हैं जो शास्त्रों में डिफाइंड है कि ऐसे ऐसे करना चाहिए, मगर कई चीज़ें जो अंधविश्वास भी रहते हैं लोगों के कि यूँ ही मान के चलते हैं कुछ भी कि भाई कि अगर छींक आ गई तो मुझे घर से बाहर नहीं निकलना है, मेरा काम बिगड़ जाएगा। तो एक पूजा करने में और कुछ अंधविश्वास रखने में, इन दोनों में क्या अंतर होता है?
जैसे आपने कहा इसको शकुन शास्त्र बोला जाता है।
अच्छा।
अब सगुन शकुन दोनों एक है कि आदमी कहता है अब शगुन हो गया, मैं जा रहा था और बिल्ली ने रास्ता काट दिया। तो हर एक शास्त्र का एक मान्यता है, हर हर एक चीज़ के पीछे कोई ना कोई कारण है। लेकिन क्या सगुन अपसगुन उसी तरीके से काम करता है? तो मैं कहूँगा अगर आप ईश्वर की भक्ति करके घर से पूजा पाठ करके निकल रहे हैं तो किसी भी अपशगुन को आप क्रॉस कर जाएँगे, वो कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं कि आपको नष्ट कर सकती है। व्यवधान ज़रूर आ सकता है। जैसे आप घर से निकले, खाली बर्तन अगर घर के सामने पड़ा हुआ है तो जिस काम के लिए जा रहे हैं उसकी ज़्यादा चांसेस है कि वो काम नहीं होगा। लेकिन आप नौकरी करने जा रहे हैं तो अब नौकरी थोड़ी छूट जाएगी, नौकरी तो परमानेंट चीज़ है, वो तो चलती रहेगी आपकी। लेकिन मान लीजिए किसी व्यक्ति से मिलने जा रहे हैं तो चांसेज है कि उस दिन हो सकता है उससे उस समय न मुलाकात हो जिस समय वो समय दिया। ये वो दर्शा देता है कि खाली बर्तन है तो नहीं होगा। विधवा कहना नहीं चाहिए, विधवा अगर स्त्री अगर यात्रा के दौरान कड़ी कई बड़ी आप यात्राएं कर रहे हैं, अगर उसका दर्शन हो जाए तो वो वो ये मान लेना चाहिए कि ये यात्रा ठीक नहीं है मेरी कहीं ना कहीं से। उसका ये मतलब नहीं कि कोई आदमी एक्सीडेंट हो जाएगा हो जाएगा, वो यात्रा आपकी पूरी तरीके से आपके हाथ में नहीं आएगी, अच्छी नहीं रहेगी आपकी।
अगर जैसे कोई देख ले लेकिन उसे पता भी ना हो कि है वो लेडी विधवा तो?
आजकल की लेडी को तो देख के कहाँ पता चलता है कि विधवा है या सधवा है। आज तो आजकल तो पता ही नहीं चलता कि ये शादी भी हुई है कि नहीं।
ओके।
लेकिन अगर विधवा स्त्री अगर नहीं पता चल रहा तब तो कोई बात नहीं है, अगर दिखने में आपको फील हो गया, अब जो जानता है उसी को पता चल पाता है।
ओके।
जैसे मैं शास्त्र को मानता हूँ तो मुझे पता है कि भाई खाली बर्तन नहीं होना चाहिए, बिल्ली रास्ता नहीं काटनी चाहिए, विधवा स्त्री सामने ना पड़े, उसको अवॉइड करके चले। अगर वो गई तो हम घर वापस जा करके पानी पी के पाँच मिनट वेट करके फिर जाते हैं। ये उसका एक उपचार है। मतलब आप उस समय मत जाइए, बाद में जाइए, दो मिनट बाद निकल जाइए।
तो फिर अंधविश्वास क्या होता है? व्हाट इज़ अंधविश्वास? सुपरस्टिशन क्या है आपके अकॉर्डिंग?
अंधविश्वास है कि जैसे आप आए मेरे पास कुंडली दिखाने के लिए, तो हमने बताया कि भाई दो साल आपका काम नहीं हो सकता है। अब आपने कहा कि नहीं गुरुजी कर दीजिए, आप आप करिए, आप पूजा कर दीजिए। अरे मैंने कहा भाई दो साल कुछ ना हो पाएगा, तुम सिर्फ तैयारी करो, दो साल बाद तुम्हारा हो जाएगा। आपने कहा नहीं गुरुजी इसी साल जून में मेरा एग्जाम है और आप ऐसा करिए कि ये काम हो जाए। ये ये अंधविश्वास वाले लोग हैं।
अच्छा।
आप जबरदस्ती मुझे भगवान समझ रहे हैं, जबरदस्ती। मैं बताया कि भाई मैं मैं इससे दूर हूँ, दो साल बाद होगा, मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। आपने कहा नहीं आप भगवान हैं, आप गुरु जी हैं, आप जो चाहेंगे वो कर सकते हैं दो मिनट में।
ओके।
तो ये आपका अंधविश्वास है। लोगों के अंदर ऐसा पता है कि Jyotishi जो चाहे वो तुरंत बदल देगा, Jyotishi भाई कुछ ना बदलेगा, जो कुंडली में ग्रह है वही मिलेगा, मैं सिर्फ उसको देख करके बता रहा हूँ।
राइट।
सही बात है।
मैं वो रिपोर्ट देख रहा हूँ, रिपोर्ट देख करके जो रोग है वो हमने देख करके बता दिया। अब आप कहिए कि रिपोर्ट बदल दूँ मैं, तो रिपोर्ट कैसे बदल दूंगा? रिपोर्ट बदलने की शक्ति तो मेरे अंदर है नहीं, वो तो मशीन के अंदर है जहाँ से रिपोर्ट आई है, वहाँ चाहो तो आप बदलवा सकते हो। नहीं,
यस। इविल आई क्या होती है? जो बुरी नज़र होती है वो क्या है, क्या होती है, कैसे काम करती है?
बुरी नज़र का प्रभाव बहुत होता है। जैसे कुछ लोगों का जैसे जीभ काली होती है, जिह्वा काली होती है, ऐसे लोग अगर जो बोल दें, आप मान के चले अगर उन्होंने कुछ बुरा बोला तो आप उसकी वाणी बहुत जल्दी लग जाती है।
हाँ, कई बोलते हैं ना काली जबान का है।
हाँ, काली जीवन देखिए आप, आपको भी पता है।
हाँ,
भूरी आंख वाला व्यक्ति अच्छा नहीं होता। अगर उसने देख लिया कोई चीज़ और उसके मन में आया कि यार बहुत अच्छा है, है ना, उसकी नज़र लग गई उस पर एक तरीके से कि यार ऐसा भगवान मुझे भी दे देता, इनके पास तो बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत अच्छी घड़ी है, बहुत अच्छी चीज़ है, तो ये घड़ी टूटेगी ज़रूर। तो ये ये उसके दो तीन विषय हैं। अब सबकी नहीं होती है, ऐसा, ऐसा कुछ लोगों के लिए मान्यता है।
तो मतलब सबकी नहीं होती है, कुछ कुछ लोगों का।
कुछ लोग अगर ये देख लेंगे तो उनके ईविल आई से रिलेटेड बहुत सारी पूजाएं होती हैं और ऐप पे भी हैं ईविल आई से रिलेटेड।
कि इसके लिए क्या पूजा करते हैं लोग कि तो आपकी ऐप पे भी होती हैं, कौन से मंदिर क्या पूजा होती है?
मंदिर बहुत सारे हैं उसके, बहुत जगह पूजा हो जाती है और इतनी बड़ी पूजा नहीं है वो कि किसी पर्टिकुलर कहीं जा कर के आपको ये करनी पड़ेगी, वो बहुत सामान्य पूजा होती है।
सो लवली आचार्य जी, बहुत ही इंटरेस्टिंग बातें आपने बताई और I think युवाओं को भी बड़ा पसंद आएगा। इतने सारे मंदिरों, कई ऐसे मंदिर के नाम लिया आपने जो हमने कभी सुने भी नहीं थे, बट बहुत अच्छे से आपने एक्सप्लेन किया। And now we will move to rapid fire. अब एक रैपिड फायर सेगमेंट पे हम मूव करेंगे। Lovely. So now we are starting rapid fire with Acharya ji. Uh, सबसे पहला सवाल है, तो क्या चार्ट से ये पता चल जाता है कि किसी व्यक्ति का क्या पर्पज़ है,
बिल्कुल पता चल सकता है, चार्ट को जैसे आप देखेंगे तुरंत पता चल जाएगा कि किस काम के लिए आया है।
कि डॉक्टर बनेगा कि वकील बनेगा या या कोई समाज सेवक बनेगा?
डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा और कहाँ जाएगा, बिल्कुल पता चल, तुरंत पता चल जाएगा, इमीडिएट
क्या एस्ट्रोलॉजी सभी इवेंट्स को बिल्कुल एक्यूरेटली प्रिडिक्ट कर सकती है?
हंड्रेड परसेंट
बाढ़ या अर्थक्वेक ऐसी चीज़ें भी?
हर चीज़ लगभग प्रिडिक्ट किया जा सकता है। अगर आदमी करना चाहे एस्ट्रोलॉजर तो बिल्कुल तुरंत किया जा सकता है।
क्या एस्ट्रोलॉजिकल रेमेडीज़ के जरिए अपनी डेस्टिनी को बदला जा सकता है?
बदला नहीं जा सकता, ठीक किया जा सकता है,
क्या एस्ट्रोलॉजी किसी के करियर चॉइसेस को इन्फ्लुएंस कर सकती है?
बिल्कुल कर सकती है।
Will BJP win in this election?
BJP के अलावा है ही कौन? <laughs> राहुल जी के नाम में वैसे ही राहु लगा हुआ है, <laughs> मोदी जी के नाम में वैसे ही मंगल लगा हुआ है, तो कौन बनेगा? <laughs> अब आप समझ सकते हैं। <laughs>
क्या एस्ट्रोलॉजी एक रिकग्नाइज साइंस है?
बिल्कुल सर,
क्या एस्ट्रोलॉजी पर्सनल डिसीजन मेकिंग में भी यूज़ की जा सकती है?
यही यूज करना चाहिए आपको एस्ट्रोलॉजी, ये ये सबसे बड़ा विषय है।
क्या अपने पूर्व जन्मों के बारे में भी एस्ट्रोलॉजी बता पाती है?
पूर्व जन्म के आधार पे ही आपका जन्म हुआ है, लेकिन ये कहना मुश्किल है कि क्या पूर्व जन्म में आप क्या थे, ये बताना बहुत मुश्किल है। लेकिन पूर्व जन्म के आधार पे ही आपका जन्म हुआ है, उसी के आधार पे आप जीवन में आगे बढ़ रहे हैं, ये जरूर ज्योतिष बता सकती है।
क्या लगातार पूजा करते रहने से मेंटल वेलनेस आती है, मानसिक रोग दूर होते हैं?
लगातार भगवान के सानिध्य में रहने से आप किसी भी बहुत बड़े तनाव से बच सकते हैं। आती है जाती है नहीं बचा बताया जा सकता, लेकिन आप बच जरूर सकते हैं ऐसी चीज़ों से।
क्या कोई स्पेसिफिक पूजा है वेल्थ और प्रोस्पेरिटी के लिए?
हमेशा बता दिया विद्वानों ने कि महालक्ष्मी की पूजा करिए और वेल्थ आपका अच्छा रहेगा, और वही है जो सब कुछ अच्छा कर सकती है। तो शक्ति की आराधना आदमी को करती रहनी चाहिए।
कंसंट्रेशन को इम्प्रूव करने के लिए कौन सा मंत्र अच्छा रहता है?
भगवान सूर्य की आराधना करनी चाहिए और उगते हुए सूर्य को आदमी को देखना चाहिए अगर कंसंट्रेशन उसको ठीक करना है तो। जैसे बच्चे की पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है तो या तो गायत्री मंत्र का जप कराएं या तो उगते हुए सूर्य को दो मिनट तक देखता रहे, बस आप देखिए कि कैसा कंसंट्रेशन उसका बनेगा।